Welcome friends, आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel Umashankar Sahu US education पर। आज हम बात करेंगे जो उम्मीदवार, जो कैंडिडेट या जो स्टूडेंट जो है टीचर वैकेंसी या शिक्षक भर्ती का इंतजार कर रहे थे, उनके लिए एक बहुत बड़ी खबर है। केवी केवीएस केंद्रीय विद्यालय संगठन जो है उन्होंने एक वैकेंसी जारी कर दिया है। यहाँ पर वैकेंसी आप देखेंगे कि एडवर्टीजमेंट आप देख पाएंगे, एडवर्टीजमेंट नंबर 16 2022। और बात करेंगे यहाँ पर क्या कौन कौन से पोस्ट आए हुए हैं, उसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है। चलिए आगे हम देखें, यहाँ पर लिखा हुआ है इंपॉर्टेंट जो है उस पर पढ़ते हैं, क्योंकि ये जो आगे लिखा हुआ है उस पर ज़्यादा नहीं करते। KVS invites application for Indian citizen for filling up the post of primary teacher in Kendriya Vidyalaya Sangathan to apply online through the KVS website www.kvssangathan.nic.in. No other means mode of submission of application will be accepted. मतलब आपको और कहीं से अदर मोड में जैसे ऑफलाइन इस टाइप की जो चीज़ें हैं वो नहीं करने हैं। ऑनलाइन आप केवीएस के जो ऑफिशियल साइट है उस पर आप जाएंगे, केंद्रीय विद्यालय केवीएस संगठन उसके ऑफिशियल साइट पर जाएंगे और वहाँ से आप फॉर्म फिल करेंगे। चलिए आगे देखें, the recruitment examination will be conducted through computer based test, मतलब सीबीटी एग्जाम। ये भी जो टेस्ट होगा वो कंप्यूटर बेस्ड होगा। If selected the candidate may be posted anywhere in India on initial posting as per the recruitment requirement of the organisation. मतलब जो यहाँ पर आप देखे होंगे केवीएस का जब भी वैकेंसी निकलता है तो यहाँ पे स्पेशल uh, लिख दिया होता है, अगर आप क्या होते हैं, अगर आप सेलेक्ट हो जाते हैं और सेलेक्ट होते हैं तो आपको इंडिया में कहीं भी पोस्ट पोस्ट पोस्टेड कर दिया जाता है, यानी एनीवेयर इन इंडिया। यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट है पीआरटी के लिए, खासकर पीआरटी के लिए है। BEd candidate can apply and go through the selection process but their inclusion in the panel based on merit will be subject to the outcome of the SLP in in the honourable Supreme Court category. ये ये कहाँ पर कहा गया है कि आप आप सबको पता है कि उस टाइम में दिल्ली में एक केस चल रहा था कि बीएड करने वाले जो कैंडिडेट है खाली टीजीटी पीजीटी के लिए अगर उनका पीजी अगर कंप्लीट है तो वो टीजीटी और पीजीटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर वहाँ पर भी हो रहा था कि पीआरटी के लिए भी जो है बीएड के कैंडिडेट जो है वो अप्लाई कर रहे थे। तो एक केस याचिका दायर किया गया था और याचिका में याचिका जीत भी गए थे दिल्ली वाले जो है कि बीएड सिर्फ डीएलएड किए हुए जो स्टूडेंट है वही पीआरटी के लिए एलिजिबल होंगे। तो ये जो केस है वो चला गया है सुप्रीम कोर्ट में। अब यहाँ पर कहा गया है कि जो भी मेरिट बनेगा वो कि, किसके हिसाब से बनेगा, जब इसका परिणाम आ जाता है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा तब मेरिट इसका बनाया जाएगा। उसी के अकॉर्डिंग अगर बीएड वाले अगर जीत जाते हैं कि हाँ बीएड कैंडिडेट भी अप्लाई यहाँ पर अप्लाई तो कर सकते हैं, लेकिन वो उसके सिलेक्शन प्रोसेस में भाग ले पाएगा नहीं ले पाएगा, इसके लिए यहाँ पर कह दिया गया है कि सुप्रीम कोर्ट का जैसे ही जो भी डिसीजन आता है, जो भी परिणाम आता है उसके ऊपर डिपेंड करेगा। चलिए देखें category wise breakup vacancy is as under. यहाँ पर कैटेगरी वाइज बांट दिया गया है वैकेंसी को। आप देखेंगे पीआरटी के लिए, प्राइमरी टीचर के लिए डीएलएड होना आवश्यक है, साथ में टीटी पास होना आवश्यक है। टीटी मतलब सी टेट, सी टेट जो है पास होना आवश्यक है, टीटी नहीं कह सकते। C TET central eligibility test जो है पास होना आवश्यक है। चलिए यूआर के लिए देखें तो पच्चीस सौ निन्यानवे पोस्ट है यहाँ पर। ओबीसी की बात करें तो सत्रह सौ इकतीस पोस्ट, एससी के लिए नौ सौ बैसठ और एसटी के लिए चार सौ इक्यासी पोस्ट, ईडब्ल्यूएस के लिए भी यहाँ पर छः सौ इकचालीस पोस्ट आ गया है। टोटल जो है छः हज़ार चार सौ चौदह पोस्ट है। ओएच के लिए भी पोस्ट यहाँ पर दे दिया गया नाइन्टी सेवन और वीएच के लिए भी यहाँ पर पोस्ट दिया है नाइन्टी सिक्स। अब बात करें the schedule of online submission of application is given below, मतलब इसका जो है आपको नोटिफिकेशन अभी सी टी आपको केवीएस संगठन के जो वेबसाइट है वहाँ पर अभी नहीं मिलेगा। ये जो नोटिफिकेशन है वो आपको रोजगार पंजीयन से ही uh, मिला है, ये यहाँ पर uh, लिखा हुआ है commitment of online submission of KVS, ये पाँच दस पाँच दिसंबर दो हज़ार बाईस से आप कर सकते हैं अप्लाई और लास्ट डेट यहाँ पर लिखा हुआ है छब्बीस बारह दो हज़ार बाईस। तो और आगे देखें यहाँ पर the number of vacancies advertised to tentative and may vary, they may decrease और इनकी कम या घटाया बढ़ाया जा सकता है बोल रहे हैं। Reservation for S T S C O B C P H E W S category will be as per government of India rules, मतलब उसके ऊपर डिपेंड करता है। और एज रिलैक्सेशन जो है यहाँ पर कहा गया है कि S T S C O B C and P H and ex serviceman category will be given as per government of India rule. तो ये सारे जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रूल के अकॉर्डिंग uh, यहाँ पर बताया गया है कि जैसे उस टाइम में भारत सरकार का जो भी रूल है उसके अकॉर्डिंग होगा। चलिए आगे बात करें हम यहाँ पर केंद्रीय विद्यालय संगठन में हम बात करें तो आपको और पोस्ट मिलेंगे असिस्टेंट कमिश्नर का, प्रिंसिपल का, वाइस प्रिंसिपल का और पोस्ट ग्रेजुएट टीचर का। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए काफ़ी सारे सब्जेक्ट है, जैसे आप देख पाएंगे Hindi, English, physics, chemistry, maths, biology, history, geography, economics, commerce, computer science, इस सारी सब्जेक्ट के लिए पोस्ट आए हुए हैं। तो काफ़ी सारे पोस्ट है यहाँ पर देख पा रहे हैं। आपका टोटल जो पोस्ट है वो चौदह सौ नौ पोस्ट आए हुए हैं पीजीटी के, post graduate teacher. Post graduate teacher के लिए जो भी रिलेवेंट सब्जेक्ट है उसमें आपके 55 परसेंट मार्क्स होने चाहिए और साथ में बीएड भी होने चाहिए। चलिए अब आगे बात करें ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर के लिए तो इसमें फिफ्टी परसेंट मार्क्स कंपलसरी होते हैं और ये ओवरऑल होना ही चाहिए, मतलब एग्रीगेट होना चाहिए। एग्रीगेट के साथ में रिलेवेंट सब्जेक्ट में आपका जो भी हिंदी है, इंग्लिश है, तीनों ईयर का मिला के पचास परसेंट होना चाहिए। साथ में बीएड का कोर्स भी आप किए हो, साथ में आपको सी टेट भी पास करना है। तो इसके लिए जो हम बात करें तो आपको लगभग इकतीस सौ छिहत्तर टोटल पोस्ट यहाँ पर आया हुआ है। काफ़ी सारे सब्जेक्ट हैं, Hindi, English, Sanskrit, social studies, mathematics, science, P and H E, art, education और वर्क एक्सपीरियंस। तो डब्ल्यू यहाँ पे लिखा है वर्क एक्सपीरियंस का। और उसके बाद लाइब्रेरियन का भी पोस्ट यहाँ पर आया हुआ है। प्राइमरी टीचर म्यूजिक म्यूजिक का भी पोस्ट आया हुआ है। मिसलेनियस में है, फाइनेंस ऑफिसर है। उसके बाद बात करें यहाँ पर assistant engineer civil, assistant section officer, Hindi translator का है, सीनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट लिखा है, जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट है और स्टेनोग्राफर ग्रेड टू। तो ये सारी वैकेंसीज आई हुई है। तो आप अगर एलिजिबल हैं तो ज़रूर आप तैयारी में लग जाए, साथ ही ये फॉर्म फिल कर ले। तो जानकारी आपको कैसे लगी ज़रूर हमको कमेंट कर बताइएगा। धन्यवाद।